In our channel HiFi Study IGNOU corner. आज हम आपके सामने लेके आए हैं एक Assignment जो कि है ignou assignment है। ये इसका कोर्स कोड है BEVAE181, ठीक है, इन्वायरमेंटल स्टडीज़ की। तो इस ये जो Assignment है,
ये जो Assignment है ये हमारी हंड्रेड मार्क्स की है, जिसमें कि पार्ट ए, जिसको पार्ट ए और पार्ट बी में डिवाइड किया गया है। देखिए पार्ट ए कितने मार्क्स का है, eight eight twenty seven seven, मतलब आठ आठ बारह, सॉरी आठ आठ सोलह, सोलह और बीस छत्तीस, छत्तीस और सात थर्टी सिक्स सेवन, फोर्टी थ्री और सेवन फिफ्टी, मीन्स फिफ्टी ऊपर फिफ्टी नीचे। सो हमने क्या करना है, ध्यान रखना है कि हमने Assignment इस तरीके से लिखनी है कि Assignment हमारी ट्वेंटी फाइव से ट्वेंटी सिक्स पेजेस में कंप्लीट हो जाए। जो ज़्यादा मार्क्स के क्वेश्चन है वो ज़्यादा पेज के लिखने हैं, जो कम मार्क्स के हैं वो कम पेजेस के लिखने हैं। तो आइए देखते हैं। देखिए ये जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है इसके दो पार्ट है, तो आठ नंबर का क्वेश्चन है, ज़्यादा से ज़्यादा तीन से चार पेजेस में लिखेंगे इसको, ठीक है। सेकंड भी हमारा आठ नंबर का, इसको भी मैक्सिमम तीन चार, इससे ऊपर नहीं जाने देना। फिर हमारा ये जो पाँच नंबर का क्वेश्चन है ये एक एक पेज में हो जाएगा थर्ड क्वेश्चन। उसके बाद फोर्थ क्वेश्चन हमारा सात नंबर का, इसको दो तीन पेज में लिख लेंगे। फिफ्थ भी दो तीन पेज में। उसके बाद सिक्स्थ के चार पार्ट हैं, आठ नंबर का क्वेश्चन है तो चार पेज में लिख लेंगे। सेवन्थ भी बीस नंबर का है, पाँच छः पेज में ले जाएंगे ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है ना। उसी हिसाब से हम अपने क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग हम डिसाइड कर लेंगे धीरे धीरे। देखिए इस वीडियो को बनाने का यही पर्पज़ है, या तो आप यहाँ से स्क्रीनशॉट लेके लिख सकते हैं, या तो यहाँ से वीडियो को पास कर करके आप लिख सकते हैं। लीजिए मैं जूम कर देता हूँ, ठीक है। और अगर फिर भी नहीं, फिर हमारे whatsapp number पे आप मैसेज करिए, हम आपको इसका सॉल्व प्रोवाइड कर देंगे। लेकिन एक बार वीडियो को पूरा देख लें ताकि आपको समझ आ जाए कि ये Assignment लिखनी किस तरीके से है। देखिए आगे हमारा फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन के explain the importance of environment in day to day life by citing suitable example in about one twenty words में क्वेश्चन लिखना है। आप लीजिए, यहाँ से लिखिए, चाहे स्क्रीनशॉट मार लीजिए। मैं धीरे धीरे स्क्रॉल कर देता हूँ। यह आ गया फर्स्ट का बी पार्ट, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन का बी पार्ट भी आप दो क्वेश्चन में लिख लीजिए, दो पेजेस में लिख लीजिए।
देखिए जो मेन मेन पॉइंट्स हैं ना, जिस ये ब्लैक हेडिंग में लिखे हैं, ये लिखने हैं। जो कंटेंट स्किप करना है वो बीच में से स्किप करना थोड़ा थोड़ा सब में। अब हमारे पास आ गया second question, differentiate between the following terms, give suitable example. ये भी 120 वर्ड्स में लिखना है, ठीक है, डिफ्रेंशिएट करना है। ये आ गया सेकंड का B part, direct and direct use value of biodiversity. ये आ गया हमारा थर्ड क्वेश्चन। आप मार्क्स चेक कर लीजिएगा, पहले ही नोट करके लिख लीजिएगा, उसके अकॉर्डिंग ही पेज लिखिएगा। ऐसे कोई फ़ायदा नहीं 40-50 पेज की आपकी Assignment बन जाती है, या तो आपको पता नहीं चलता है कि कौन से क्वेश्चन कितने पेजेस का लिखना है। ये बी पार्ट लिखिए। देखिए आप यहाँ से स्क्रीनशॉट भी छोटे छोटे हैं इसके पार्ट्स, तो इसको आप आराम से लिख सकते हैं। यह गया इसका D part. Write short note on global carbon cycle with the help of diagram. Diagram ज़रूर डाल लीजिएगा। यह आ गया हमारा फोर्थ क्वेश्चन, जो 250 वर्ड्स में लिखना है। इसको 4 पेजेस में लिखिएगा कम से कम, और अच्छे से पेज पूरे पूरे फुल करके लिखिएगा। ऐसे दूर दूर लिखने से क्या होगा, आपकी अपनी Assignment है, आराम से फुल अच्छी राइटिंग में लिखिएगा। यह आ गया हमारा फिफ्थ क्वेश्चन, ओके, 250 वर्ड्स का। Tidal energy, wind energy, solar energy के बारे में लिखना है। ये सारा टॉपिक इन्वायरमेंटल से रिलेटेड है, तभी इसका नाम भी इन्वायरमेंटल स्टडीज़ है इस बुक का। आगे हम आगे पार्ट बी में, जैसे कि 50 नंबर का हमने कंप्लीट कर लिया है, 50 नंबर का और पार्ट है, सिक्स क्वेश्चन है, ठीक। A part, B part, C part and D part, 4 part है इसके, ये लिख लीजिए।
ठीक, ये आ गया हमारा सेवन्थ पार्ट। आराम से यहाँ से वीडियो को पास, पहले तो वीडियो को पूरा देख लें, उसके बाद अगर फिर जब नेक्स्ट टाइम देखेंगे उसके बाद इसको पाँच पाँच करके कर लीजिए या स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर लिख लीजिए। What is acid rain, describe its effect. ये हमारा चल रहा है, डी पार्ट आ गया इसका। वैसे ही एट्थ क्वेश्चन आ गया जो कि हमारा 250 वर्ड्स का लिखना है। इसमें आप कोशिश करिएगा चार पेजेस में लिखिएगा, ठीक है ना। और फिर नाइन, चार पेजेस में तो आएगा ही नहीं है आपका, दो तीन पेजेस में। इस क्वेश्चन को देखिए, शॉर्ट क्वेश्चन है लेकिन 250 वर्ड्स का है, आंसर शॉर्ट में लिखा हुआ है इसमें। सो प्लीज़ इसका, इस क्वेश्चन को थोड़ा खुला खुला लिखिएगा ताकि वर्ड्स को थोड़ा दूर दूर लिखिए ताकि ये ज़्यादा से ज़्यादा पेजेस में आए। वैसे ही नाइन्थ क्वेश्चन है हमारा, ये भी 250 वर्ड्स का है, बट इसमें भी कंटेंट थोड़ा ही दिया हुआ है। दिखाता हूँ मैं आपको, देखिए थोड़ा ही कंटेंट दिया हुआ है, तो इसको आराम से दूर दूर लिख के जितने ज़्यादा मतलब दो से तीन चार पेजेस जितने बन सके उतने बनाइएगा। वैसे ही third question, sorry tenth question, ये 300 वर्ड्स का लिखना है, ये भी बड़ा लिखिएगा फोर पेजेस में, इसमें भी कंटेंट थोड़ा ही दिया है, तो इसको फोर पेजेस में कंप्लीट करिएगा। इस तरह से आपकी जो Assignment है वो कंप्लीट हो जाएगी। कोई भी क्वेरी हो Assignment रिलेटेड, कोई भी क्वेश्चन हो मन में, कुछ जानना हो कैसे बनानी है, कौन सा पेज कहाँ लगाना है, कैसे लिखनी है, या कोई Assignment नहीं हो आपके पास वो चाहिए हो, तो हमें हमारे whatsapp number में मैसेज करें, हम आपको रिप्लाई करेंगे, या कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको कौन सी Assignment चाहिए, हम आपको वो प्रोवाइड कराने की कोशिश ज़रूर करेंगे। Thank you.